जो संख्या बल का मामला है, संख्या का खेल है, इसमें थोड़ा सा आकलन अगर आप दें हमें, जो कई सारे राज्य हैं, भारतीय जनता पार्टी कितने नुकसान उठा सकती है, मतलब हो सकता है? अनम्यूट कर लीजिएगा।
मुझे भारतीय जनता पार्टी के को लेकर नुकसान ही नुकसान दिख रहा है अमरीश जी। मुझे उत्तर प्रदेश को छोड़कर कोई ऐसा राज्य नहीं दिख रहा है जहां bjp को सीटें मिल सकती हों। और अगर अखिलेश बुद्धिमानी दिखाते हैं, पटना चले जाते हैं और थोड़ा सा स्पेस दे देते हैं विपक्षी दलों को, तो एक छोटा सा मैं आपको उदाहरण दूं कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल, राजस्थान, गुजरात, उत्तराखंड, केरल, हरियाणा, कर्नाटक, ये सारे के सारे ऐसे राज्य हैं जहां कांग्रेस और सत्तारूढ़ दल में संघर्ष है मोटे तौर पर, मतलब बायपोलर है। अब यहाँ ये करीबन 160 सीटें, 158, 160 सीटें, ये पूरा झगड़ा यहाँ होने वाला है। और फिर जहां कांग्रेस अलायंस में है, महाराष्ट्र, झारखंड, तमिलनाडु, बिहार, ये भी 146 सीटें हैं। तो अब आप सोचिए कि ये दो बड़े चंक अगर चले जाते हैं 543 में से, और उसके बाद जहां ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट हैं पंजाब, दिल्ली, तेलंगाना, उड़ीसा और असम, यहाँ 72 सीटें। तो bjp इस समय बहुत ही, मतलब अगर मोदी कोई बड़ा करिश्मा नहीं करते हैं, चमत्कार नहीं दिखाते हैं, तो इस समय जो अगर सीटों के आधार पर चलें तो एंटी इनकम्बेंसी, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं सरकार विरोधी लहर, वो जबरदस्त तरीके से पूरे देश में चल रही है। और ये जो कांग्रेस की पूरी स्ट्रेटेजी है वो एकदम जिसको परफेक्ट पोल मैनेजमेंट कहना चाहिए वो चल रहा है। मतलब वो आप देखिएगा कि मध्य प्रदेश में जिस तरह से वो चल रहे हैं हिमाचल के बाद, मतलब आप एक चीज नोटिस कीजिएगा अमरीश जी कि राहुल गांधी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में प्रवेश नहीं करेंगे।
ऐसा मेरा अनुमान है, क्योंकि राहुल गांधी हार्डकोर हिंदुत्व से अपने आप को आइडेंटिफाई नहीं करेंगे। वो उन्होंने प्रियंका के जिम्मे छोड़ दिया है कि आप मतलब हिमाचल भी राहुल नहीं गए और यहाँ भी नहीं। राहुल जो जाएंगे कभी तो वो जाएंगे गुजरात में पार्लियामेंट के टाइम पर, और अगर गए तो वो जाएंगे राजस्थान में, जहां थोड़ा सा गंभीर मामला है। तो ये एक जो लड़ाई है bjp समझ रही है, और इसीलिए इन्होंने जो अनिल जी ने कहा, नांदेड़ वाला जो उन्होंने कहा कि हाथ उठवाए गए, अगर देखिए अगर पटना की मीटिंग में अगर राहुल गांधी घोषणा कर दें कि मैं प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं हूं और मैं अपील करूंगा विपक्ष से कि वो मेरे स्थान पर किसी और को उम्मीदवार बनाए, तो bjp का पूरा खेल पंक्चर हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ये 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 जो है, क्योंकि विपक्ष पास विपक्ष के पास बहुत सारे उम्मीदवार हैं प्रधानमंत्री पद के, मतलब, और bjp के पास सिर्फ मोदी हैं, तो योगी की स्वीकार्यता भी उतनी नहीं है जितनी कि हम लोग डिस्कस करते हैं, उतनी नहीं है पूरे अखिल भारतीय स्तर पर।
जी। जी।
वो कर्नाटक भी गए थे, उन्होंने वहां कुछ किया नहीं।
जी।
सीटों के खेल में जो मुझे लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी, मैं देखिए दो चीजें और कहना चाहता हूं आपको, वो ये है कि मध्य प्रदेश में एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो हमको ध्यान में रखना चाहिए, और वो फैक्टर ये है कि दिग्विजय सिंह और कमलनाथ दोनों के ये अंतिम चुनाव है। उनकी उम्र जो है, मतलब आ, हमारी उम्र के बराबर है, हमारे पाँच छह महीने छोटे बड़े, सतहत्तर के करीब हैं वो, छिहत्तर सतहत्तर के। वो अब उनका वो दादा बन चुके हैं दिग्विजय सिंह। इन दोनों की कोशिश केवल अपने बच्चों को स्थापित करने की है। नकुलनाथ को स्थापित करना चाहते हैं कमलनाथ, और जो दिग्विजय सिंह अपने बेटे को स्थापित करना चाहते हैं मध्य प्रदेश की। ये इन लोगों के लिए आखिरी चुनाव है, और वही स्थिति राजस्थान में गहलोत को लेकर है। कांग्रेस की पूरी पॉलिटिक्स जो है ना अमरीश जी, वो ये इस विधानसभा चुनाव के बाद बदल जाएगी। लोकसभा चुनाव में जो तय होगी भारतीय कांग्रेस की पूरी की पूरी पॉलिटिक्स, वो दिग्विजय सिंह, जो कमलनाथ और अशोक गहलोत के विधानसभा में परफॉर्मेंस के आधार पर तय होगी कि ये लोग अब आगे कितनी दूर जाते हैं। कांग्रेस अब पूरी की पूरी नए लोगों के हाथ में पहुंच रही है, जिसमें राहुल हैं, प्रियंका हैं, डी के शिव कुमार हैं, तमाम नए लोग हैं और वही जो झगड़ा है मध्य प्रदेश में भी एक नया नेतृत्व उभर रहा है जो चैलेंज कर रहा है, इन लोगों के बच्चों को चैलेंज कर रहा है, दिग्विजय और कमलनाथ के।
जी।
इसलिए मुझे लगता है कि हम लोगों को अभी 2024 की राजनीति को समझने के पहले 2023 के विधानसभा चुनाव परिणामों पर नजर रखना पड़ेगी और उसके बाद ही हमको सोचना पड़ेगा क्या होगा।
जी।
पर मैं ये जो इन्होंने अमित शाह ने जो कहा उसको बहुत ज्यादा वो गंभीरता से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मोदी के अलावा इनके पास कोई है ही नहीं, कोई नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल।